मुरादाबाद की ही जहां CM योगी प्रेस कॉन्फरेंस करेंगे तो पर एक बच के 45 मिनट पर CM योगी का ये प्रेस कॉन्फरेंस होना है और जैसा कि हमने पता है सर्किट हाउस में उन्होंने तमाम जन प्रतिनिदियों के साथ अधिकारियों के साथ मीडिया को भी बुलाया है यानि मुरादाबाद के लोगों के लिए कुछ घोशना हो सकती है कुछ छेलान हो सकता है और ये प्रेस कॉन्फरेंस का जो तैवक्त है वो एक बच कर 45 मिनट पर है हमने आपको कुछ दिर पहले ही दिखाये था तस्वीरों को जहां वो कोविट कमांड सेंटर पहुँचे थे अधिकारियों के साथ बाचीत की चर्चा की जन प्रतिनिदियों के साथ एक मुलाकात का दौर चल रहा है सर्किट हाउस में और यहीं पर मीडिया को भी बुलाए गया है एक बच के 45 मिनट पर तो माना ये जा रहा है कि मुरादाबाद को लेकर कोई बड़ा फैसला या फिर कोई घोचना हो सकती है इसी के तहत मीडिया को यहां बुलाए गया है देखना होगा कि CM योगी की ओर से यहां के लोगों को क्या राहत और दी जाती है हालातों पर चर्चा करने के बाद जाइजा लेने के बाद क्या CM किसी निशकर्ष पर निकले हैं कि मुरादाबाद के लोगों को जो जरूरत है जो इस वक्त सबसे ज़ादा परिशानी से जूज रहे हैं चाहे वो जन प्रतिनिदी या दिकारी क्योंकि उनके पास अप्रत्यक्षिरूप से लोगों की ही समस्याएं आती है ऐसे में बहुत जरूरी हो जाती है ये मीटिंग और इस मीटिंग के बाद ये संबोधन और ये प्रेस कॉंफरेंस जिस पर ABP गंगा की नजर पनी हुई है जैसे कोई अपडेट आएगी हम आप तक पहुँचाएंगे बहुत जरूरत है हर एक जगे से ऐसी ही तस्वीरे आ रही है जहां ऑक्सीजन हो वेंटिलेटर हो दिया फिर दवाईया या गाओं में टीम के पहुँचने की जद्दो जहर ये सारी समस्याएं जसकी दस उपनी कर दोगी